मुझे चार कारण दिखते हैं मुझे चार कारण दिखते हैं पहला कारण यह है कि गीता संधर्ष का शास्त्र और आज हम लोग संधर्ष के पड़िसीति में हम उपनिशित का बिल्कुल वातावर नालग था बैठे हुए आराम से हिमाले की किसी परवत सूटी पे आश्रम में तेकि गीता में तो वहार युद्ध शुरू हो रहा है शंक बज चुके है प्रक्षपात त्यार हो रहे हैं उ इसलिए हम लोग संधर्ष में और आजकल विशेश कर संधर्ष में परिसिति में हैं इसलिए यह हमें बहुत आकर्शित करता है पहला का दूसा कार्णी यह कि भगवद गीता के गुरू का विलक्षन सुरूप हरे उपनिशित के गुरू है आप जानते है याग्यवल खेया जानिक है अंगीर सित्यादी है कि यहां तो भुवान श्री कृष्ण स्वयम है कस्तूरी तिलकम ललात फलके वक्षत तले कौस्तुवम ना सागरे नवमक्तिकम करतले विनुम करे कंगनम सरवांगे हरी चंदनम चिकले अंकंठे चुमुक्ताव लीम गोप्रस्त्री परिव अधुआ श्री का अधुट संबंध है वो मैंने आप कहीं नहीं देखा जब विराठ सुरूब दर्शन हो जाता है अज़न परणाम करते हैं तस्मात प्रणम्य अपर निधाय कायम प्रसादय यहां तो हम इश इमिजब्ट मैं साश्टांग करता हूं किस प्रकार का व्यव तीनों का समिशन जो है वो समंध है कृष्ण और अल्जुट यह और किसी शास्त में हमने ऐसा नहीं दे रहा है यह वो कहीं उपो से आउडर नहीं दे रहे हैं हमाई साथ बैठे हैं हमाई साथ रत में बैठे हैं मित्र की रूप से और चौती बात यह है साथ जन्रिक यह शे तिष्टती हर एक पढ़ानी के अंदर भगवान काने वास ही हमारे वेदान्त का मंत्र है रिग्वेज का भूत हमारे संस्कृति का मूल मंत्र है एक एकमसत विप्रहा बहुदा वदंती सताई एक है उसे कहने के अलग-लग मार गय है इसलिए गीता में हर एक जगा सा दूसरे धन के लोग भी गीता को पढ़ते हैं बड़े उस चीज से यह चार कारण में मानता हूं कि गीता इतनी लोग परी है अग गीता का संदेश किया है उसमें भी चार मुद्देस तक्षेप में रखता हूए पहला तो वो कर्मों की हमें व्याक्षा करता है गहनों कर्म दोकती अखरो की गटी बडी कठेन है शरे की सामने कठेने आपको कितने निर्ने करने पड़ते हैं अप्रदान मंत्री होंको साधार मुद्दि हो अपने जीवन में रोज कोई न कोई न कोई न्या हमें करना पड़ता है निर्ने, जैसे उन्होंने दूसरों यह सी श्लोग जो इशावासे मुदम इदम सर्वम जो सारे बर्मान में व्याब्त शक्ती है उसको यदि हम अपने कर्म से उसकी पूज़ा करते हैं तब हम सिद्धी की हो जाएगी उसका अर्चिये निकला कि जो भी हमारे इश्टे हैं जो भी हो अगर आप सचे दिल से सबर्पन करते कर्म को फिर आप गलत कर्म करना शुरू की आपने आपको लगए ये तो मैं उनको नहीं समर्पित कर्ता तो ये उन्होंने मंत्र दे रखा एक कर्म का दूसरी बात उन्होंने एक संजुक्त योग की बात की है हमारे संस्किती में आप तो जानते हैं चार प्रमुक योग हैं ज्ञान योग है भक्ति योग है, कर्म योग है, राज योग है अलग लग इनके शास्त्र भी है लेकिन गीता में साथ सोश लोग के अंदर चारों योग के उन्होंने व्याक्षा की है और जो जैसे ग्यान योग, नहीं ग्याने इनसर दिशंब बित्र में हैं विद्यते और भक्ति योग तो है जहां किष्ण होंगे भक्ति भक्ति होगी और कर्म योग की मैंने बात कही राज योग के बारे में भी मोदी जी अगर आप पढ़ें परियाप तो उसमें सामुजरी है कैसे बैठना चाहिए, कैसे शुआस लेना चाहिए, कैसे ध्यान देना चाहिए तो चारों लोगे सम्मिश्यती होगा तीसरी बात सम्युक्त आशवासन बज़ आशवासन देते हैं यदा यदा ही धर्मस्य ग्लाने भवती भारत अभिता नाम धर्मस्य तदात महनम सजां महम परित्वानाय सादु नाम विनाशा है चुदुस के पराम धर्मस्य शाप्रनाः साय सम्भवाम युगेगे और कौन ते अप्रदिजा नहीं नम्य भक्त प्रश्य नहीं अब नहीं बात कहूंगा वो दो आश्वासन दे आप अगर आश्वासन देते हैं को लोग सबह में एक साल के बाद लोगें प्रधानमस्य आपने आश्वासन दिया अशा पूरा की तो स्री कृष्ण को ऐसी जाने दे बाश्य बजाते बजाते आश्वासन देके निकल अगर हमें भगवान की आवश्प्त है भगवान को भी हमारी आवश्प्त है याद रखिये मानव की सहयो के बिना भगवान का काहरे पूरा नहीं होता जैसे सुदर्शन चक्रण का चला लेते युद्ध कर लेते नहीं क्यों अज्जन के पीछे पढ़ रहे खड़े हो जाओ निमित्नमात्रम भब मैंने सब को मार रखा है खड़े हो जाओ फड़े क्यों क्यों कि हमारे सहियों की बिना उनका काईड़े पूरा ने श्री राम ने भी जब चढ़ाई करनी थी श्री लंका पर यो अयोद्या दे कि बड़ी राजधानिय थी तो इसलिए वो सब इकठे किये वो सेना बनी तब जाके उनका कारे पूरा हुआ तो इसलिए हमें भगवान को भांगना है जो आश्वासन ने किये कि नहीं तो ये ना हो जाए कहीं मौदी जी कि हमने माना कि दर गाफुल ना करोगे लेकिन खाक हो जाएंगे हम तुमको खबर होने तक वो आश्वासन देखे जो चले गए वांसरी बजाते बजाते तो हम सब यहीं रहें और चौथी और अंतिम बात में कहा है सम्युक्त समर्पड अंत में जब सारी गीता समाप्त हो जाती है ये तो प्रशन उत्तरी है अब जानते उप दार्मान पर इत्याज आजरो, मामेकम शर्डन बढर ज़ः माँ तवा सब दार्म के धारियती तृ न ढर्म करता है कुछ दो समझते है क्यूंक उनका धन छो पूं करे तान खूंसरी तो समझते है कूंकी वुलिद्या होनकि समझते है इनकी सतह धान अंता अनत्वगत्स ध वेविक शक्ति ही धारन कर सकती है। इसलिए उगाथे सब धन को छोड़ो, मा शुचाओ, आखी जो दो शब्द है, देखी गीता है, मा शुचाओ, डरो नहीं है। जैसे एक अंधेरे कमरे में बच्चा चाल रहा हूँ, तो मा की से कहते हैं, डरो नहीं बेटा मैं विचे। तो कृष्ण कह रहे हैं, मैं हूँ ना। इसलिए अंत में मैं श्री कृष्ण के पती ही एक श्लोक अर्थुच करता हूँ, जिसमें हम कह रहे हैं, उनको प्राष्णा कर रहे हैं, कि हे बगवान, आप कृपा करके आज ही अपनी अमाई चेतना को अपने कृपा में ले अद्देव में विशितुमानस राज हमसा, प्राणप्रयान समये कफवाति टित्यी, कंठाव रोधन विदव स्परणव कृतस्ते। इन शब्दों के साथ मैं पुन्र आपका इंदिन्यमाल करते हुए प्राष्णा करता हूँ कि आपका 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 आपक